और दोस्तो कैसे हो जब बड़िया तो बड़िया ही रहे दोस्तो दोस्तो आज हम आपको box बताएंगे कैसे कास्ते और कैसी connection करते हैं इसके वारे मैं आपको इस वीडियो के थिरू बताएंगे दोस्तो यह 8 इंची स्पीकर है यह 4 इंची टूटर है तो दोस्तो यह वोक्स है जिसमें हम कसेंगे यह हमारा वोक्स है 8 इंची का तो कनेक्शन कैसे करते हैं हम बताएंगे टूटर के लिए वायर ले लिये इतनी ज्यादा नहीं लिने थोड़ी सी वायर लेने जो श्पीकर तक आ जाई और यह आपको इस तरीके से तो दोस्तो यह हमारे कंडेंसर है जो इसमें लगेंगे तो यह कंडेंसर है हमारे यह लगेंगे टूटर में यह 25 वाट का कंडेंसर है यह देखो 25 वाट का कंदेंसर है हमारा और यह दो कंदेंसर हमारे ये हमारे लगेंगे इस इसमें यह लगेंगे तो उस तरीके से लगा लीचर maior तो दोस्तों अब यह कंडेंसर हमारे जो यह भी पेश्ट करके लगा लेना है इस तरीके से जो हमारी वायर थी अब उस वायर को लगा लेंगे यहार जो वायर है इसको थोड़ा सा करके पेश्ट करके इसको भी इस तरीके से लगाना है तो दोस्तों एक कनेक्शन हमें कंडेंसर पर कर लेना है इस पर इस कंडेंसर पर लगा लेना है और नीट एक कनेक्शन आपको स्पीकर पर लगाना है तो दोस्तों हमारा दोस्तों कंडेंसर इस लिए लगाए जाते हैं क्योंकि फोग जाता है यह टूटर अब फोकेगा नहीं तो दोस्तों यह पेटी हमारी आठीलची की है इसको निकाल लेंगे तो इसमें हमें अब एक वायर लेनी है जो हम नीचे लगाएंगे तो दोस्तों यह वायर स्पीकर के लिए हमारे जितना आपको जुडते है इतना ले लेनी ना बाहिर तो यह हमारा होल है हमने सुराक कर दराख खता इसमें इस तरीके से इसमें नीचे निकाल लेना थार यह हमारा आगया है जो हमारा तो दोस्तों जो हमारा टूटर है उसको हम लगा लेंगे इस तरीके से तो हम अब कनेक्शन करेंगे इस तरीके से वायर छिल के यह हमारा वायर है जो हमारा स्पीकर पर लग जाएगा तो दोस्तों पलस माइनस देख लेना इसमें भी यह पलस है जो रेड है और यह वायट वाला माइनस है दोस्तों पलस पर हमने यह लगा दिया और यह हमने माइनस वाली पर लगा दिया है अब हमार जो मैन वायर है यह वाली यह वाली जो मैन है बाहर जाएगी एंगली फायर पे तो इसको भी हम ऐसी लगाना पलस माइनस चेक करके तो दोस्तों पलस माइनस इस तरीके से आपको वायर लगा वायर लगा देनी तोर इसको अंदर करके श्पिकर टेक देना है और दोस्तों अब बॉस्तों में पेड पेच कस यह इसमें पारिया 안े कर ऐसे और दोस्तों मेंहारे पीच को इस खुछेष़् सु कर में इसमें इस तरीके से में पेच कसेंगे तो दोस्तों आपको पेच इसमें कस देना कि दोस्तों हमारे पीच कुरू पेच कस देने इसमें इस तरीके से अब आप कस पीक कर भी कर दोस्तों आपका स्पीकर भी कस गया है अब इस पे हम अब इसको बंद कर दें कि दोस्तों इसको हम अब को बजा के दिखाएंगे तो दोस्तों चला के दिखाएंगे दोस्तों आपका स्पीकर रेडी है अब दोस्तों चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें कमेंट करें करेंडर के करें